भारत्चुडो न्याय आत्रा में मनिपूर से हम महराष्टा गए और रास्ते में हजारों युवाओं ने कंप्लेंड की थी कि हिंदुस्तान में नॉन स्टॉप पेपर लीक होते हैं और आज आप सब को मालुम है कि नीट पेपर एंड युजीसी एनिटी के जो पेपर्स हैं वो लीक होए हैं और एक कैंसल भी होआ है कहा जा रहा था कि नरेंद्र मोदी जी ने युकरेन की लड़वाई रोक दी थी मतब एक ओडर देके जो रूस और युकरेन के बीच में लड़ाई चल रही थी उसको रोक दिया था ब्रिक लगा दी थी इस्रेल और गाजा के बीच में जो लड़ाई चल रही थी उसको भी नरेंदर मोदी जी ने रोक दिया था मगर किसी ना किसी कारण जो हिंदुस्तान में पेपर लीक हो रहे हैं उसको नरेंदर मोदी रोक नहीं पा रहे हैं या रोकना नहीं चाहते हैं नुकसान स्टूडन्स का होता है, जो हिंदुस्तान के स्टूडन्स हैं, मैं जानता हूँ, कि आप इन एक्जाम्स के लिए महीनों, सालों काम करते हो, यह आपका फ्यूचर है, और आपके फ्यूचर से खिलवार किया जा रहा है, मध्यप्रदेश में व्यापम हुआ, और अब उस व्यापम को नरेंद्र मोदी जी और उनकी सरकार पूरे देश में फैलाने का काम कर रही है, मैं इंस्टिटूशनल कैप्चर की बात करता हूँ, मीडिया की बात करी, अलग-लग हिंदुस्तान के जो संस्ता हैं, उनकी बात की, यही एजुकेशन इंस्टिटूशन में हो रहा है, पेपर लीक का कारण है, कि सारे के सारे वाइस चांसलर्स, एजुकेशन सिस्टम को, बीजेपी के लोगों ने, उनकी पेरंट ओर्गनाइजेशन ने कैप्चर कर रखा है, जब तक यह कैप्चर, रिवर्स नहीं किया जाएगा, तब तक पेपर लीक चलता जाएगा, इस कैप्चर को फसिलिटेट नरेंदर मोधी जी ने किया है, और यह एक एंटी नैशनल एक्टिविटी है, क्योंकि यह देश का भविश्य है, और इससे हिंदुस्तान के यवाव को, स्टूडन्स को, जबर्दस चोट पड़ती है, इंक्वाईरी चल रही है, एक को आपने कैंसल कर दिया है, अब पता नहीं, दूसरे को कैंसल किया जाएगा, या नहीं किया जाएगा, कोई ना कोई तो इसके लिए जिम्मेदार है, और उनको एक दम पकड़ा जाना चाहिए, और उन पे आक्शन लिया जाना चाहिए,